Mozilla Firefox में Setting Pop-up and Image Options पर Spoken Tutorial में खुशाम दीद इस Tutorial में हम सीखेंगे कि Pop-up और Image Preferences को किस तरह मुकरर करें और Toolbar Customize करना Pop-up Windows या Pop-ups Windows होती हैं जो आपकी इजाज़त के बगएर खुद बखुद जाहिर होती हैं वो Size में मुक्तलिफ होती हैं लेकिन आमतोर पर मुकमल स्क्रीन नहीं गेरती कुछ Pop-up मौचुदा Firefox विंडो पर उपर खुलते हैं जबकि दूसरे Firefox के नीचे जाहिर होते हैं Pop-up काफी तकलीफ देह हो सकते हैं इसी वज़ा से हम इनको गयर फाल करना चाहते हैं इस टिटोरियल में हम Ubuntu 10.04 पर Firefox वर्जन 7.0 इस्तमाल कर रहे हैं अब Firefox ब्राउजर खोलते हैं URL बार में www.popuptest.com टाइप करें Enter की प्रेस करें ये साइट आपको बताती है कि Pop-up क्या है Multi Pop-up Test के लिंक पर क्लिक करें आप 6 Pop-ups देखेंगे Back पर क्लिक करें दो और Pop-ups जाहिर होते हैं देखें कि वो किस कदर तकलीफ देह हैं Firefox आपको Pop-ups और Pop-unders दोनु को कंट्रोल करने की इजाज़त देता है इसे Edit और फिर Preferences पर क्लिक करके किया जाता है Windows Users, Tools और फिर Options पर क्लिक करें Preferences विंडो में Content टैब पर क्लिक करें Default तोर पर Block Pop-up Windows आप्शन पहले ही On होता है अगर नहीं है तो आपको इसे चेक करने की ज़रूरत है तो आपको Firefox में Pop-up जाहिर होने से रोकने के लिए इस आप्शन को चालू करने के बारे में फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है अब आप Close बटन पर क्लिक करके Firefox Preferences विंडो बंद कर सकते हैं आप Exceptions भी मुंतखब कर सकते हैं Exceptions वो साइट सोती हैं जिनके Pop-ups आपके लिए काबिले कुभूल होते हैं Edit और Preferences पर क्लिक करें Windows Users, Tools और Options पर क्लिक करें Exceptions शामिल करने के लिए Block Pop-up Windows फिल्ड के आगे Exceptions बटन पर क्लिक करें ये एक Dialog Box खोलता है Address of Website फिल्ड में www.google.com टाइप करें Allow बटन पर क्लिक करें Dialog Box को बंद करने के लिए Close पर क्लिक करें Preferences Dialog Box को बंद करने के लिए Close पर क्लिक करें अब Google.com के इलावा तमाम साइट से Pop-ups मुस्तरद होंगे अब URL बार में www.popuptest.com टाइप करें और Enter प्रेस करें Multi Pop-up Test के लिंक पर क्लिक करें एक भी Pop-up जाहिर नहीं होता है आपका Pop-up Blocker मौसर है Images डाउनलोड होने में वक्त और Bandwidth लेती है Mozilla Firefox में Images को चुनिन्दा तोर पर डाउनलोड से रोकने के लिए एक आप्शन है Edit और Preferences पर क्लिक करें Windows Users, Tools और Options पर क्लिक करें Preferences Dialog Box में Content Tab पर क्लिक करें Load Images Automatically Checkbox गैर फ़ाल करें Dialog Box को बंद करने के लिए Close पर क्लिक करें अब सर्च बार में Flowers टाइप करें और Enter की डबाएं Google Home Page से Images पर क्लिक करें जाहिर होने वाली पहली Image Link पर क्लिक करें हम देखते हैं कि Image Load नहीं होती है Mozilla Firefox टूल बार कस्टमाइज करने के लिए बहुत से Options महिया करता है अगर हम किसी टूल बार को छुपाना चाहते हैं मिसाल के तौर पर Menu Bar Menu Bar के खाली सेक्शन पर दाया क्लिक करें और इसे गयर मुंतखब करें बस इतना ही Menu Bar दुबारा देखने के लिए टूल बार के खाली हिस्से पर दुबारा दाया क्लिक करें अब Menu Bar आप्शन को चेक करें टूल बार को कस्टमाइज करने के लिए Firefox Advanced Options फराहम करता है कुछ आप्शन देखें टूल बार पर एक आइकन शामिल करें जो हमें एक क्लिक में वेब पेज प्रिंट करने की इजाज़त देगा टूल बार के खाली हिस्से पर दाया क्लिक करें कस्टमाइज पर क्लिक करें कस्टमाइज टूल बार डायलोग बॉक्स जाहिर होता है Dialog Box के अंदर आप Print आइकन देखते हैं Toolbar पर आइकन ड्राइग करें Done पर क्लिक करके Dialog Box बंद करें Toolbar में Print आइकन पर क्लिक करें ये Print Dialog Box को जाहिर करता है अभी हम Print नहीं करेंगे लहादा Dialog Box को बंद करने के लिए Cancel पर क्लिक करें आप Toolbars शामिल या हटा सकते हैं ऐसा करने के लिए Toolbar पर Right क्लिक करें और Customize मुंतखब करें Add New Toolbar बटन पर क्लिक करें नए Toolbar के लिए एक नाम दर्ज करें इसे Sample Toolbar नाम दें OK बटन पर क्लिक करें अब Sample Toolbar पर एक आइकन डाउनलोड्स ड्रैग और ड्रॉप करें ब्राउजर में नए Toolbar पर तवज्जा दें Toolbar निकालने के लिए Restore Default Set बटन पर क्लिक करें Contents Area को Maximize करने के लिए हम आइकन का Size कम कर सकते हैं Use Small Icons नामी Check Box चेक करें Dialog Box को बंद करने के लिए Done पर क्लिक करें हम देखते हैं कि आइकन का Size छोटा हो गया है अब हम इस टिटोरियल के आखिर में आ चुके हैं इस टिटोरियल में हमने सीखा कि पॉप अप और Image Preferences किस तरह मुकरर करें और Toolbar कस्टमाईज करना यहां आपके लिए एक मश्क है एक नई Mozilla Firefox विंडो खोलें इनके इलावा जो www.yahoo.com से हैं तमाम Pop-Ups बुलॉप करें एक Bookmark Toolbar दर्ज करें मंदर जजयर लिंक पर दस्तियाब वीडियो देखें यह Spoken Tutorial Project का खुलासा करता है अगर आपके पास अच्छी bandwidth नहीं है तो आप इसे डाउनलोड करके भी देख सकते हैं Spoken Tutorial Project टीम Spoken Tutorials का इस्तमाल करते हुए वर्कशॉप भी चलाती है जो आउनलाइन टेस्ट पास करते हैं उनको सनद भी देते हैं मजीद मालूमात के लिए contact at spoken-tutorial.org पर लिखें Spoken Tutorial Project Talked at Teacher Project का हिस्सा है जिसे हुकुमत हिंद के MHRD वजारत के कौमी खौंदगी मिशन ने ICT की जरिये से हिमायत की है इस मिशन पर मजीद मालूमात दिये गए लिंक पर दस्तियाव हैं spoken-tutorial.org slash nmeict-intro इस सिक्रिप्ट का तरजमा और सदाबंदी मैंने यानि वजाहत अहमद ने की है शामिल होने के लिए आपका शुक्रिया